किताब विपर्ण की रीततों साच्छदा मारग पाग चौथा लेखक सरदार गुरुबक सिंग काड़ अफगना पहले कांड़ दा दूजा पाग सूतक पातक दा पर्म वाहिकुर जी का खाल्सा वाहिकुर जी की फते हिंदू तर्म दे शाष्टरां विच लिखिया है के जीव दे जनम अते मर्न कार्न अपवितरता अशुद्धी पाव पेट वापर जानदी है जनम वेडे वापर्न वाली अपवितरता नू सूतक अते मर्न तों पैदा होन वाली पेट नू पातक मन्या है पर आम लोकी जम्मन अते मर्न दुहां समयातों होनवाली पेटनू सूतक ही कहीं देसान पातक शब्द ब्रामन वर्थ देसान अतर सिमिती दे सलोक चरासी उनसार जनम दी अशुदी पाव सूतक ब्रामन दे कार ग्यारां देन खतरी दे कार तेरां देन वैश दे कार सतारां देन अते शूदर दे कार ती देन अते प्राणी दी मौध हो जानते पातक पाव मौधों पैदा होई पेटर ब्रामन दे कार दा पेट भी जनम सनमे दे सूतक जिनने पूरे ती दिन रहीं दी मन्न दा उपदेश है ब्रामनी रीत नो मन्न वाले लागपाग सारे हिंदू कराने सूतक वाले कारणू अप वितर मान के सूतक दे दिना वेच ओस कारणार खान पीन दी वर्तों विहार बांद राख दे हन उजपा में सिमर्तिया ने ब्रामन नो नहे कलंक कोशित कीता होया है पर सूतक दे मसले वेच ब्रामन दे कारणारों मी ग्यारा दिना लई खान पीन दी सांज तोड लेन दा रिवाज सी जनम मरं दे अटाल रब्बी होकम दे वरुद ब्रामन दी एक खुली बगाव सी अजीब तमाशा हो रहा होंदा है के जिस बच्चे दे पैदा होन कारण बढ़िया खुशिया मनाईया जारिया होंदिया हन कोशनों जनम देन वाली इस्तरी सूतक दे दिना विच करदयां बारदयां वास्ते पिटड़ होई दूर बैठी होंदी है मनोख दी जन्म दाती और सोई वाले थांदे नेडे नहीं सी जा सागदी उस बीबी नाड शूदर वर्गा वी बिहार कीता जान्दा सी ब्रह्मना अथवा हिंदूआं दे करावेचता अजही पेट होनी ही सी पर अजहे परमा दा नाश करनाए साथ गुरु ग्रन सैब दा खाल सा अजहे परमा वीच क्यों फसे समाज विच विदकरे अते फोटदा अनवव काईम रखन वाली इस दोखदाई ब्रह्मनी रीत नू गुरु नानक सैब जी ने मनुखता नाल कीती जान्दी वदी की जानेयां लोका नू इस परमविच्चों कर ड़नी बड़े असरदार शब्दां विच सिख्या देन दी क फिर्पा कीती फुरमाया के जे जीवां दे मरंतों जां पैदा होन तो पेट बन दी है ता हर समें हर था जीव लखां जामदे अते मर्दे रिंदे हन। दानियां समेत सारी बनासपती वेच जान है पाणी, दोद, दही अथवा हवा वेच ब्यंत जीव हन। बालन दे काम आउन वाली लकडी अते गोहे वेच ब्यंत जीव जम दे हन। अते आगनाल सड मर दे हन। स्वासां दे अंदर जान अते बार आउन नाल वी कई परकार दे के टानू जीवा दा संगार हुंदा है जही पेट खान पीन दी थार सोई वेच सदा वापर दी रही दी है। जे कर सूतक मन्या सब तैं सूतक हुए गोहे अते लकडी अंदर कीडा हुए जेते दाने अनके जिया बाज न कोई पहला पाणी जियो है जेत हर्या सब कोई सूतक क्यों कर रखी है सूतक पवैर सोई नानक सूतक एम न उतरे ग्यान उतारे तोई पन्ना चार सो बहतर फोकट परमा विचफास के दुखी हो रहे हे लोको जे सूतक नू मन लए पाव जे मन लए के सूतक दा परम रखना चाईदा है तां एवी चेता रखो के एस तरह सूतक सब थाई हुए गोहे अते लकडी अंदर वी कीडे हुँदे हान पाव उना दे अंदर ब्यंत कीडे ज इतने दाने हान इना विचों कोई दानावी जीवतों बिना नहीं है पाणिता है ही जीव सेत वास्ते गुणकारी अत्वा हानी कारक ब्यंत परकार दे किर्मा आधनाल पर पूर पाणिता जीवां दी जान है हर एक जीव विच हरे आवल अत्वा जान इसे दे कार नहीं है पाव सूतक वाला ब्राह्मनी बंदेज रख्या जाना असंभव है। जे ठीक टांगनाल सूतक वाले परमदी पालना करनी होवे ता मनों को पुखा ही मर जावे। क्योंके एस तरह ताहार वेले ही सूतक और सोई विच प्यार रहींदा है। एनानक एस तरह पाव परमा विच प्यां सूतक मनतों नहीं उतरता एसनु प्रबुदा ग्यान ही तो के ला सगदा है। साचदी पशाना जावे ता चूठ आपने आब ही अलोब हो जान्दा है। वितकरे अते हीन तादा अन्बव पैदा कार्नबाडे परमदे था साथ गुरां देत्य से सूतक दा बंदेज रखना से खिये। महला पहला मन का सूतक लोब है जहवा सूतक कूड अखी सूतक वेखना पारत्रे पारतान रूप कन्नी सूतक कान पै लायत बारी खाहें नानक हंसा आदमी बद्दे जाम पुर जाहें। पन्ना चार सो बहत्तर परमातमा दे हुक्म उनसार होरे जन मरंदा सूतक मन्ननू साथ गुरां ने निरोल परम फुर्मान कीता है। महला पहला सब वो सूतक परम है दूजय लगय जाए जम्मन मरना होक्म है पाने आवे जाए खाना पीना पुवितर है दितोन रिजिक संभाहे नानक जिन्नी गुर्मुख बुजया तिन्ना सूतक नाहें। पन्ना चार सो बहत्तर अर्थ सूतक निरा परम ही है कि सूतक रूब परम माया विच फसियां मनोखनू आ लगदा है। जिन्ना गुर्मख खाने एक गल समझ लई है ओनानू सूतक नहीं लागदा। सूतकां दी नर्मूल पेटवाड़े परमदे जन्मदाते ब्रामनू ही संभोधन कारके कबीर सैव ने फुरमाया है। जाल है सूतक थाल है सूतक ओपत होई। जन्मे सूतक मुए फुन सूतक सूतक पर्ज भिगोई। कहो रे पंडिया कवन पवीता ऐसा ग्यान जपो मिर मीता रहा। नेनों सूतक बेनों सूतक सूतक सरवनी होई। उठत बैठत सूतक लागय, सूतक परेर सोई, फासन की बिद सब कोई जाने, शूतन की एक कोई, कहे कभी रम रिदे बिचारे, सूतक तिनेना होई, पन्ना तिन सो इकती, अर्थ, जे जीमा दे जमन ते मन नल, सूतक पातक दी पेट पैदा हो जानी है, ताँ पाणी विच सू सूतक है, तर्थी उते सूतक है, हार्था सूतक दी उत्पती है, पाव हार्था पेट्या होया है, क्योंके किसे जीम दे जमन ते सूतक पैदा है, फिर मरने ते सूतक आपईंदा है, इस पेट्दे पर्म विच दुनिया खुआर हो रही है, ताँ फिर हे प्यारे मितर, इस गहुनाड विचार के दास हे पंडत जदों हार्थां सूतक पैर्या है सुच्चा कौन हो सकदा है रहाओ निरे अक्षी देश्टे जीव ही नहीं जामदे मरते साड़े बोलन चलन आदक हरकता नाल भी सूखम जीव मर रहाँ हन ता फिर आखां विच सूतक है बोलन पाव जीव विच सूतक है कना विच भी सूतक है उठतेयां बैठतेयां हर विड़े सानू सूतक पैर्या है साडीर सोई विच भी सूतक है जिदर विखो हर एक जीव सूतक दे पनम विच फसन दा ही टांग जान दा है इनना विच्चों खलासी कराउन दी समझ किसे विल्ले नू है कबीर आखदा है कि जो जो मनुख आपने हिर्दे विच प्रभू नू सिमर्दा है उना नू ए पेट नहीं लग दी जीव दे जन्म जा मर्न कार्ण पैदा होनवाडे सूतक अपवितरता अथवा पेट दे पर्मनुकडण वास्ते गुर्देव जी ने आपने तीसरे सुरूप विच फुर्माया है कि प्रभू दा सिमर्न कार्ण वाडे दे निडे किसे परकार्दी अपवितरता नहीं आ मन का सूतक दूजा पाओ परमें पूले आवो जाओ मनमुक सूतक कब एना जाए जिचर शब्द ना पीजय हर कैनाई रहाओ सब्वो सूतक जेता मुह आकार मर्मर जम्मे वारू बार सूतक अगन पौने पाणी माहें सूतक पोजन जेता किछ खाएं सूतक कर्मन पूजा हो नाम रते मान निर्मल होए साथगुर सेवें सूतक जाए मरें जनमे काल ना खाए साथ सिम्रत सोध देखो कोए विन नामे को मुकत ना होए जोगचारे नाम उत्तम शब्द बीचार कलमें गुर्मक उतर सपार साचा मरें न आवेजाए नानक गुर्मक रह समाए पन्ण को प्रमात्मा दे नाम दे जोड़दा ओतना चेर मनुख आपने मन दे पिछे तुरदा है ते आपने मन दे पिछे तुरण वाले मनुख दे मन दी अपवितरता सूतक कदे दूर नहीं हुंदी रहाओ ये पाई परमात्मा दे विसार के माया आदक होर होर नल पाया होया प्यार मन दा सूतक पाव मन दी पिछे तुरण वाले मनुख लई ये जितना ही जगत दा मुह है सारा सूतक दा पाव अपवितरता दा मूल है ओ मनुख इस आत्मक मौत विछ मर मर के मुड मुड जम दा रही दा है मन मुखा वास्ते अग हवा पानी सब विच अपवितरता ही है जितना कोज पोजन आद खांदे हन ओ भी उना वास्ते अपवितरता दा कार्ण ही बनदा है सूतक दे परंविच गरसे हुए मननू कोई कर्म कार्ण कोई वेद पूजा आद पवितर नहीं कर सकदी परमातमा दे नाम वे चरणगीज के ही मन पवितर हुंदा है साथ गरुदा आस्रा लया जावे ता मन दी अपवितरता दूर हो जांदी है गरुदी शर्न वे चरेंद वाड़ा मनुख ना मरदा है ना जामदा है अते ना उसनों आत्म को मौत ही खांदी है बेशक कोई तेर सिमर्तियां शास्त्रानु विचार के वेखलवे प्रमात्मा दे नामतों बिना मनुख मानसिक अपवित्तरता तों खलासी नहीं पा सकदा चौहां ही जुगां विच गुरू दे शब्दनों विचारंतों सेद लेके प्रमात्मा दा नाम जपके मनुख उत्म बन सकदा है इस जुग वेच वी जेसनों काल जुग किया जा रहा है ओही मनुख विकारां दे समंदर तों पार लंगदा है जो गुरू दी शर्ण पैंदा है हे नानक गुरू दे सानमुख रैन वाड़ा मनुख उस सदा अटाल परमात्मा वेच सदा ली रही दा है जो कदे जामदा मरदा नहीं एस तरह उस मनुख दे नेड़े कोई सूतक नहीं आ सकदा किताब विपरन की रीततों साचदा मारग पाग चुथा लेखक सरदार गुर्बग सिंग काड़ा अभगाना पहले काण दा दूजा पाग अवाज गुर्जन्ट सिंग रूपवाडी वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते